हमने पिछली वीडियो में जाना कि multi-tasking क्या होता है and इसके benefits क्या है तो आज हम उसी वीडियो के बात का एक topic cover करने जा रहे हैं कि आखे multi-tasking हम कैसे कर सकते हैं तो यहाँ पर आज किस वाली वीडियो में मैं आपको multi-tasking के बारे में theoretical knowledge भी दूँगा logical knowledge भी दूँगा and आपको कुछ tips भी दूँगा कि हम multi-tasking कैसे कर सकते हैं तो देखो आज से कहीं साल पहले हमारे पस ज़्यादा काम नहीं होते थे कुछ गिने चुरे हम सबके daily basis के काम होते थे जो कि सब करते थे बट आज हर चीज की लाखो variety available है लाखो course available है इतनी सारी चीजे हैं सीखने के लिए हमारे पास कि जिसके लिए हमारी पूरी life कम पढ़ जाएगी एंड इस छोटी से life में हमें जितनी चाहता हो सके उतनी सारी चीजे सीखने के लिए या काम करने के लिए हमें multitasking के ज़रोध बढ़ते हैं आप देखो कुछ लोग बोलता है कि multitasking is a cause of stress बट वो इसलिए होता है कि अगर आप कोई काम चोज करते हो जो की बहुत different है आपके पहले वाले काम तो जब आप बिल्कुल opposite काम करना शुरू करते हो एक ही time पे तो उन दोनों कामों के बीच में distance बढ़ता चले जाता है और वही distance आपका stress बनता है वही पे लोगों का perspective क्या है multitasking की तरफ से कि एक काम वो है एक काम बिल्कुल opposite है एक काम ज़्यादा hard है एक काम ज़्यादा easy है तो हम उसको एक time पे कैसे करें यह है लोगों का mindset सबसे पहले तो आपको thinking बदलने पड़े, आपको अपने multitasking के काम करते समय, सारे कामों को एक dot की तरह लेके चलो, समझो कि वो सारे काम एक ही है, आप जितना जदा कामों के बीच में integration करोगे, उनको similar समझोगे, उतना जदा आपको easy होगा multitask करना, वही पे आपको multitask करते समय, एक काम से दूसरे काम पर switch करना आना चाहिए, even आपको अपनी हर चीज़ों को systematic order में लेके चलना चाहिए, चाहिए वो आपकी hobby हो, आपका passion हो, या आपका कोई professional work हो, and जैसा मैंने अभी आपको बताया कि आपको हर चीज़ों को similar लेके चलना है, आपको अपने daily basis के जितने क काम है, उनको हलग अलग मत समझो, like अगर आपको singing पसर, बट आप school भी जाते हो, या फिर आप college जाते हो, या फिर आप एक job करते हो, जिस वजह से आपको singing के लिए time नहीं बिलता, तो आप फिर उन दोनों कामों को एक साथ लेके चाहिए, बट इस काम को करने के लिए, एक creative mind चाहिए, आपको जितना हो सके अपनी life के systematic order को समझना होगा, तभी आप एक proper multitasker बन सकते हो, वैसे तो मैं multitasking के बारे में आपको बहुत सारी जानकारी देना चाहता था, बट ये video लंबे होती जा रहे है, तो guys, so guys, अभी सब कुछ बताना तो possible नहीं है, बट अगर आप comment क अगर होगे, तो मैं next video पे लाथ, बस आच की स्वाली वीडियो में इतना ही मिलते अगले video में, goodbye